maharashtra सरकार में मंत्री और ncp के नेता Nawab Malik को एक और बहुत बड़ा झटका लगा है कोर्ट से। दरअसल कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत को अब 20 मई तक बढ़ा दिया है। इससे पहले मामले की सुनवाई करते हुए पीएमएलए कोर्ट ने उनकी न्यायिक हिरासत को 6 मई तक के लिए बढ़ा दिया था। दरअसल ncp के नेता Nawab Malik ने अपने खराब स्वास्थ्य का हवाला देते हुए विशेष पीएमएलए अदालत में जमानत याचिका दायर की थी। ईडी ने भगोड़े अंडरवर्ल्ड डॉन दाऊद इब्राहिम से जुड़े मनी लॉन्ड्रिंग मामले में ncp के नेता Nawab Malik के खिलाफ में बृहस्पतिवार को आरोप पत्र दाखिल किया था। कोर्ट की तरफ से बहुत ही बड़ा फैसला निकल करके सामने आया है। पीएमएलए कोर्ट ने सीधे तौर पर Nawab Malik की जो जुडिशियल कस्टडी है उसको एक्सटेंड करते हुए ये आदेश जारी कर दिया है कि अब Nawab Malik 20 मई तक जेल में ही रहेंगे, यानी कि लगातार उनकी चूड़ियां टाइट की जाएंगी, इंटेरोगेशन चलेगी लगातार इस पूरे के पूरे प्रकरण को लेकर के। तो Nawab Malik को एक और ये बड़ा झटका लगा है। सुबह ही मैंने खबर आपको बताई थी कि सेशन कोर्ट ने उनकी जमानत याचिका को खारिज कर दिया था, जिसमें उन्होंने मेडिकल के आधार पर जमानत पर रिहा करने की गुहार लगाई थी और अब पीएमएलए कोर्ट ने भी आदेश जारी कर दिया है जिसके तहत उन्हें अब 20 मई तक जेल में ही रहना पड़ेगा। इस पर आपकी जो भी राय है हमें कमेंट करके जरूर बताएं। जल्द मिलूंगा किसी दूसरे अपडेट के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। अगर आप लोग चैनल पर नए हैं तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें और साइड में बने बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताकि जब भी मैं कोई नया अपडेट लेकर आऊं तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले।